हाय एवरीवन, मैं हूँ डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खे के बारे में, जिसको अगर आप सिर्फ एक महीना सुबह सुबह खाली पेट लगकर खा लेंगे तो इससे आप बहुत सारी पुरानी बीमारियों को और बहुत सारे भयंकर रोगों को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस बहुत ही आसान से लेकिन इंसेनली इफ़ेक्टिव नुस्खे के बारे में। दोस्तों, ये नुस्खा जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ, इसको वैसे तो आप किसी भी मौसम में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सर्दियों के मौसम में इस नुस्खे को इस्तेमाल करना जो है वो ज़्यादा मुफीद होता है, ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और जो आपको रिजल्ट्स मिलते हैं सर्दियों में इससे वो नेक्स्ट लेवल के होते हैं। अब अगर आपने इस वीडियो का टाइटल पढ़ लिया है, ऑफकोर्स पढ़ ही लिया होगा, तो पहली चीज़ जो इस नुस्खे में हम यूज़ कर रहे हैं वो तो आपने देख ही ली है कि शहद है। दूसरी चीज़ इसमें कौन सी हो सकती है? दोस्तों, ये नुस्खा जो है ये सिर्फ दो चीज़ों के ऊपर बेस्ड है। तो शहद के साथ दूसरी चीज़ जो इसमें हमें ऐड करनी है वो कौन सी है? अगर आपके मन में कोई आंसर है, आप कुछ गेस कर रहे हैं, तो आप अभी इस वीडियो को पॉज करके कमेंट बॉक्स में हमें लिख के बताइए कि आपके मन में कौन सा आंसर है, आप कौन सी चीज़ इसको समझ रहे हैं। इसी के साथ साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारी वीडियोस को देखते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि बहुत जल्दी हमारे एक मिलियन सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं और एक मिलियन सब्सक्राइबर्स होने के बाद एक बहुत ही बढ़िया चीज़ हम शुरू करने वाले हैं, जिसका अनाउंसमेंट मैं आने वाली वीडियोस में आपके साथ करूंगा। तो चलिए, अगर आपने अपना आंसर अब लिख दिया है तो जानते हैं कि आपका आंसर सही है या गलत है। दोस्तों, इस नुस्खे में आपको शहद के साथ जो दूसरी चीज़ इस्तेमाल करनी है वो है आंवला। जी हाँ दोस्तों, आंवला एक बहुत ही इफ़ेक्टिव और बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है जो कि आपको बहुत सारे फ़ायदे देता है। इनफैक्ट शहद और आंवला ये दोनों ही चीज़ें बहुत अच्छी हैं और अगर आप इनको अलग-अलग भी इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। लेकिन इन दोनों ही चीज़ों को अगर आप एक साथ मिलाकर खाते हैं तो उससे आपको जो रिजल्ट्स हैं वो कुछ अलग ही तरह के मिलेंगे, बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएंगे इन दोनों चीज़ों के रिजल्ट्स एक जगह मिलाकर खाने से। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इन दोनों चीज़ों को जब आप मिलाकर खाते हैं इस नुस्खे को बना के, तो आपको कौन-कौन से बेनिफिट्स मिलते हैं, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इस नुस्खे को आपको कैसे बनाना है और किस तरह और कितनी डोज में इसको आपको लेना है। दोस्तों, सबसे पहला बेनिफिट जो कि आंवला और शहद को एक साथ खाने से आपको मिलता है वो ये कि ये आपके अंदर बढ़ी हुई ब्लड शुगर को कंट्रोल करने का काम करता है। जी हाँ, अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं और आपकी शुगर बढ़ी रहती है तो आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि एक ऐसा नुस्खा जिसके अंदर आपने शहद इस्तेमाल किया है, भला वो डायबिटीज़ पेशेंट्स के लिए कैसे फ़ायदेमंद हो सकता है। तो जनाब ज़रा सब्र कीजिए और आगे इंतज़ार कीजिए, क्योंकि मैं आज इस वीडियो में आपको दो तरीके बताऊंगा इस नुस्खे को इस्तेमाल करने के, और तभी मैं आपके साथ ये बात साझा करूंगा कि अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो आपको किस तरीके से इसको इस्तेमाल करना है ताकि इसके नुकसान भी आपको ना हो, बल्कि उल्टा आपको डायबिटीज़ में इससे फ़ायदा मिलने लगे।
फ़िलहाल आप ये जान लीजिए कि जो आंवला होता है, इसके अंदर एंटी डायबिटिक गुण होते हैं, यानी ये diabetes को कम करता है, ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखता है और इसके साथ साथ क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होते हैं विटामिन सी की वजह से, तो इससे आपकी बॉडी के अंदर जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस है diabetes में जो ज़्यादा होती है वो भी कम होने लगती है। इसके साथ साथ शहद के ऊपर भी कुछ रिसर्चेज हो चुकी हैं जिनमें देखा गया कि अगर डायबिटिक पेशेंट्स पूरी सावधानी के साथ शहद का इस्तेमाल करते हैं तो उनके अंदर ब्लड में जो बढ़े हुए लिपिड्स होते हैं वो कम होने लगते हैं, यानी जो कोलेस्ट्रॉल प्रोफाइल है या जो ट्राइग्लिसराइड्स हैं वो कम होने लगते हैं। इसके साथ साथ शहद अगर आप सावधानी से इस्तेमाल करते हैं तो diabetes में और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको इससे मिलते हैं। दूसरा फ़ायदा जो कि आपको इस नुस्खे को इस्तेमाल करने से होता है वो आपके डाइजेशन के लिए है। दोस्तों, आप जानते हैं कि जो आंवला होता है ये डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए एक बहुत ही बढ़िया home remedy है। इस नुस्खे को अगर आप रेगुलरली इस्तेमाल करेंगे तो इससे आपके अंदर एसिडिटी कम होती है, आपका डाइजेशन इंप्रूव होता है, गैस की प्रॉब्लम आपकी कम होती है। इसके साथ साथ अगर आप आंवला और शहद एक साथ मिलाकर खाते हैं तो उससे ये एक बहुत ही बढ़िया डिटॉक्सीफायर का काम करता है, यानी आपकी बॉडी के अंदर जो टॉक्सिन्स हैं उनको बॉडी से फ्लश आउट करने का काम करता है, स्पेसिफिकली आपके लिवर से। तो उसकी वजह से आपका लीवर भी हेल्दी बना रहता है और लीवर आपके डाइजेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ओवरऑल आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो बढ़िया से काम करता रहता है। शहद और आंवले को रोज़ाना खाने से आपकी immunity भी एनहांस होती है। अगर आपके अंदर मौसम बदलने के साथ साथ सर्दी, खांसी, ज़ुकाम वगैरह ज़्यादा बार बार होने लगते हैं तो ये ठीक होने लगते हैं। इसके साथ साथ आपके अंदर इन्फेक्शंस होने के चांसेस कम हो जाते हैं। एक और बहुत बढ़िया फ़ायदा जो कि आंवला और शहद को मिलाकर खाने से आपको मिलता है वो है आपकी स्किन के लिए और आपके हेयर के लिए। आपकी स्किन के ऊपर उम्र बढ़ने के साथ साथ जो झाइयाँ, फाइन लाइंस, रिंकल्स या सैगिंग हो जाती है, स्किन लटकने लगती है, ढीली होने लगती है, उसके लिए ये नुस्खा बहुत ही बढ़िया है। और इसके साथ साथ आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छा है। आपके बालों को काला बनाता है, बालों को सॉफ्ट बनाता है, डैंड्रफ को कम करता है और बालों के झड़ने को भी रोकता है। एक बहुत ही बढ़िया और फ़ायदा जो कि आपको इस नुस्खे को खाने से मिलता है वो ये कि अगर आप एस्थमेटिक हैं, यानी आपको दमे की शिकायत है, तो ऐसे लोगों के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा effective home remedy है। इस नुस्खे को खाने से आपके सीने के अंदर जो जकड़न होती है वो कम होती है, सांस लेने में आपको आसानी होती है, सीने से बलगम साफ़ होता है और इसके साथ साथ आपकी क्योंकि immunity भी एनहांस होती है तो उसकी वजह से आपके लंग्स भी डिटॉक्सीफाई होते हैं और आपके लंग्स स्ट्रॉन्ग बनते हैं, जिसकी वजह से आपको अस्थमा के केस में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। दोस्तों, इस नुस्खे से मिलने वाले जो फ़ायदे आज इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ, ये इससे मिलने वाले सैकड़ों फ़ायदों में से कुछ एक चुनिंदा फ़ायदे हैं जो कि मुझे लगा आपके साथ शेयर करना इंपॉर्टेंट है। वैसे अगर इस नुस्खे के सारे फ़ायदों की अगर हम बात करने लगें तो ये वीडियो कम से कम एक से डेढ़ घंटे की बन जाएगी। तो फ़िलहाल यहीं तक इन फ़ायदों को रखते हैं और अब जानते हैं कि इस नुस्खे को आपको किस तरह से इस्तेमाल करना है और किस तरह से इसको आपको तैयार करना है। दोस्तों, इस नुस्खे को खाने के बनाने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका उन लोगों के लिए है जिनके पास ताज़े आंवले अवेलेबल हों। सर्दियों के मौसम में अक्सर ताज़े आंवले मिल जाते हैं, तो सर्दियों के मौसम में ये पहला जो तरीका है ये ज़्यादा आपके लिए सूटेबल रहेगा, इसको आपको अपनाना चाहिए। इस तरीके में आपको क्या करना है, आपको ताज़े आंवले लेने हैं और इन ताज़े आंवलों को लेके आपको बॉईल कर लेना है पानी में।
दो से तीन बॉयल जब अच्छे से आ जाएं और ये आंवले थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं तो इनको आप निकाल कर अलग बर्तन में रख दीजिए और उसके बाद एक चाकू की मदद से इसके अंदर बारीक बारीक आपको सुराख करने हैं, थोड़ा थोड़ा इनको गोद लेना है। और उसके बाद इन आंवलों को आपको लेके एक कांच के मर्तबान में, एक जार के अंदर आपको स्टोर कर लेना है। इन आंवलों के ऊपर आपको डालना है खालिस शहद। शहद आपको इतना डालना है जितना कि पूरे आंवलों को कवर कर ले, यानी पूरे जो आंवले हैं इसके अंदर आपके वो सारे के सारे शहद के अंदर डूबे हुए होने चाहिए। इस मर्तबान का अच्छे से ढक्कन लगा के आप स्टोर कर लीजिए और रोज़ाना सुबह खाली पेट आपको इसमें से एक आंवला लेना है और इसको खा लेना है। दोस्तों, शहद में इस तरह से आंवले मिला के जब आप खाते हैं तो आंवले की जो तुरशी होती है, यानी जो खटास होती है, वो कम हो जाती है, इसका कसैलापन भी कम हो जाता है और आपको खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। इसके साथ साथ जो फ़ायदे आपको इन दोनों चीज़ों को साथ में लेने से मिलने चाहिए वो भी आपको पूरी पोटेंसी के साथ मिल जाते हैं। दूसरा तरीका उन लोगों के लिए है जिनके पास ताज़े आंवले अवेलेबल नहीं हैं, या फिर अगर ऐसे मौसम में आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर रहे हैं जब ताज़े आंवले अवेलेबल ही नहीं होते हैं, तो उस समय आप इस नुस्खे का ये वाला तरीका जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इस दूसरे तरीके में आपको आंवले का पाउडर लेना है और इस आंवले के पाउडर के अंदर आपको शहद मिला के इस्तेमाल करना है। एक टीस्पून आंवले का पाउडर आप ले लीजिए और इसके अंदर एक टेबल स्पून आपको शहद मिलाना है और इस पेस्ट को रोज़ाना सुबह खाली पेट चाट कर खा लेना है। ये दूसरा नुस्खा जो है दोस्तों, ये उतना अच्छा नहीं है जितना कि पहला नुस्खा होता है, लेकिन अगर आपके पास आंवले अवेलेबल नहीं हैं ताज़े, तो यही एक तरीका है जिसकी मदद से आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सवाल आता है कि अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो आपको किस तरह से इसको इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो आपको पहला ही तरीका इस्तेमाल करना है, यानी जो पाउडर वाला सिस्टम है वो आपको अडॉप्ट नहीं करना है, आपको ताज़े आंवले वाला ही जो नुस्खा है वो लेना है। लेकिन एक चीज़ आपको थोड़ी सी मॉडिफाई करनी है अगर आप डायबिटिक हैं, और वो ये कि आपको आंवला निकालना है इस शहद के अंदर से और इसको पहले अच्छे से धो लेना है। जब आप आंवले को धो लेंगे तो उससे क्या होगा, जो एक्सेसिव शहद इस आंवले के चारों तरफ लिपटा हुआ है वो सब साफ़ हो जाएगा। लेकिन आंवले के अंदर क्योंकि हमने डालने से पहले, शहद डालने से पहले सुराख किए थे चाकू की मदद से, तो जो गुण हैं शहद के, जो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं, वो इस आंवले के अंदर पहुंच जाती हैं। तो इससे क्या होगा कि आपको आंवले के और शहद के फ़ायदे भी मिलेंगे, लेकिन आपकी ब्लड शुगर भी नहीं बढ़ेगी। दोस्तों, इस नुस्खे को सिर्फ एक महीना आप इस्तेमाल कीजिए सर्दियों के मौसम में और देखिए कि कितने अमेजिंग रिजल्ट्स आपको मिलते हैं। ना तो आपको खांसी होगी, ना सर्दी होगी और बहुत सारी पुरानी पुरानी बीमारियाँ जो आपके अंदर हैं वो भी ठीक होने लग जाएंगी। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और सभी के साथ शेयर करिए ताकि और लोग भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ, इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.